IPL 2023 CSK vs GT भले ही फाइनल मैच में हार्दिक पांड्या की टीम को हार का सामना करना पड़ा, मगर उन्होंने करोड़ों क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया। हार्दिक ने माही को लेकर जो बयान दिया, उसे जानने के बाद आप भी खुद को उनकी तारीफ करने से रोक नहीं पाएंगे। IPL2023 का फाइनल मैच गुजरात टाइटंस और चेन्नई सुपर किंग्स के बीच अहमदाबाद में खेला गया। इस महामुकाबले में गुजरात टाइटंस की टीम ने पहले बैटिंग करते हुए 215 रनों का टारगेट सेट किया था, मगर बारिश के चलते डीएलएस मेथड एक्शन में आया और चेन्नई को जीतने के लिए 171 रनों का टारगेट मिला। आखिरी बॉल पर चौका लगाकर जडेजा ने सीएसके को जीत दिलाई। वहीं गुजरात की टीम टूर्नामेंट में रनअप रही। मगर मैच हारने के बाद कप्तान हार्दिक पांड्या ने कुछ ऐसा कहा जिसने करोड़ों क्रिकेट फैंस का दिल जीत लिया। हार्दिक पांड्या हार्दिक पांड्या की कप्तानी वाली गुजरात टाइटंस की टीम को फाइनल मैच में हार का सामना करना पड़ा। हाँ, हार्दिक को इस हार का दुख था, लेकिन उन्होंने अपने बयान से सभी को हैरान कर दिया। पोस्ट मैच प्रेजेंटेशन के दौरान हार्दिक ने कहा, मैं उसके MS Dhoni के लिए बहुत खुश हूँ। नियति ने यही लिखा था। अगर मुझे हारना ही है तो मैं धोनी के खिलाफ ही हारना पसंद करूंगा। अच्छी चीजें अच्छे लोगों के साथ होती हैं और वो बेहतरीन लोगों में से एक हैं। भगवान काफी दयालु रहे हैं, मेरे ऊपर भी भगवान की कृपा है, लेकिन आज रात उनकी थी। मैं उनके लिए बहुत खुश हूँ। धोनी के लिए नियत ने ऐसा लिखा था। मुझे लगता है कि हम बहुत दिल से खेलते हैं। हार्दिक पांड्या ने बताई हार की वजह। हार्दिक पांड्या ने आगे अपनी टीम के गेम की तारीफ भी की। उनका कहना है कि जिस तरह से हम लड़ते रहे उस पर वास्तव में गर्व है। हम एक साथ जीतते हैं, हम एक साथ हारते हैं। मैं बहाना नहीं बनाने वाला हूं। सीएसके ने बेहतर क्रिकेट खेली। हमने वास्तव में अच्छी बल्लेबाजी की। साई सुदर्शन ने इस लेवल पर इतना अच्छा खेला जो कि आसान नहीं होता। हम अपने खिलाड़ियों का सपोर्ट कर रहे हैं और यह सुनिश्चित करने की कोशिश कर रहे हैं कि वो अपना बेस्ट ला सके। हार्दिक पांड्या ने IPL 2022 में गुजरात टाइटंस की कमान संभाली थी और टीम को विनर भी बनाया था। इस सीजन भी उनकी कप्तानी में जीटी ने पूरे सीजन शानदार प्रदर्शन किया और फाइनल तक का सफर तय किया। पहले बैटिंग करते हुए गुजरात ने कमाल कर दिखाया और आईपीएल इतिहास में फाइनल का सबसे बड़ा स्कोर खड़ा कर दिया। इस दौरान साई सुदर्शन ने छियानवे, फोर्टी सेवन, रिद्धिमान साहा चौवन, उनतालीस, शुभमन गिल उनतालीस, बीस और कप्तान हार्दिक पांड्या ने इक्कीस, बारह रन की पारी खेली। इस तरह गुजरात ने 215 रनों का लक्ष्य तय किया, मगर बारिश के कारण डीएलएस मेथड का इस्तेमाल हुआ। इसके बाद चेन्नई के सामने 15 ओवर में 171 रन बनाने का टारगेट था, जहां चेन्नई के बल्लेबाजों ने भी हमला बोला और 5 विकेट से जीत दर्ज कर ली।